Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. Friends, तो आज की इस वीडियो में सीखने वाले हैं भिन्न का जोड़, भिन्न का घटाव, भिन्न का गुना और भिन्न का भाग बनाने के लिए। तो अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, भिन्न का जोड़ बनाने के लिए सबसे पहले हर का एलसीएम लिया जाता है। तो देखिए, यहाँ पर चार बटा छः है तो इसमें छः है जो हर हो जाएगा, और यहाँ पर दो बटा चार है तो इसमें चार हर हो जाएगा। तो छः और चार का एलसीएम लेंगे। जब छः और चार का एलसीएम लेंगे तो बारह होगा। तो यहाँ पर इस तरह से लाइन देना है और यहाँ पर बारह लिखना है। अब यहाँ बारह लिखने के बाद इस वाले छः से यहाँ पर जो बारह है उसमें भाग देंगे और भाग दे करके जो भागफल आएगा उससे ऊपर वाले चार में गुना करेंगे। तो देखिए, छः से जब बारह में भाग देंगे तो दो बार में कटेगा और दो से जब चार में गुना करेंगे तो यहाँ पर आठ हो जाएगा। तो आठ को यहाँ लिख देंगे। फिर इसके बाद यहाँ प्लस का चिन्ह देंगे। प्लस का चिन्ह देने के बाद यहाँ पर जो चार है इस वाले चार से यहाँ पर जो बारह है इसमें भाग देंगे। तो चार से बारह में भाग देंगे तो तीन बार में कटेगा और तीन से ऊपर वाले दो में गुना करेंगे। जब तीन से दो में गुना करेंगे तो छः हो जाएगा। तो छः को यहाँ पर लिख देंगे। अब इसके बाद आठ और छः को जोड़ेंगे। जब आठ और छः को जोड़ेंगे तो चौदह होगा। तो यहाँ पर चौदह लिखेंगे और बट्टा यहाँ पर जो बारह है उसको यहाँ पर लिख देंगे। तो देखिए, इस तरह से भिन्न का जोड़ बन गया। चलिए तो अब भिन्न का घटाव बनाने के लिए सीखते हैं। तो देखिए, भिन्न का घटाव बनाने के लिए भी सबसे पहले हर का एलसीएम लिया जाता है। तो देखिए, यहाँ पर नौ बटा चार है, इसमें चार हो जाएगा जो हर हो जाएगा। यहाँ पर तीन बटा दो है, इसमें दो हर हो जाएगा। तो चार और दो का यहाँ पर एलसीएम लेंगे। जब चार और दो का एलसीएम लेंगे तो चार होगा। तो यहाँ पर इस तरह से लाइन देना है और यहाँ पर चार लिखना है। अब यहाँ चार लिखने के बाद इस वाले चार से यहाँ पर जो चार है उसमें भाग देंगे और भाग दे करके जो भागफल आएगा उससे ऊपर वाले नौ में गुना करेंगे। तो देखिए, चार से जब चार में भाग देंगे तो एक बार में कटेगा और एक से जब नौ में गुना करेंगे तो नौ हो जाएगा। तो यहाँ पर नौ लिखेंगे। फिर इसके बाद यहाँ माइनस का चिन्ह देंगे। अब माइनस का चिन्ह देने के बाद यहाँ पर जो दो है इस वाले दो से इस वाले चार में भाग देंगे। जब दो से चार में भाग देंगे तो दो बार में कटेगा और दो से ऊपर वाले तीन में गुना करेंगे। जब तीन से दो में गुना करेंगे तो छः हो जाएगा। तो छः को यहाँ पर लिखेंगे। अब इसके बाद नौ में से छः को घटाएंगे। जब नौ में से छः को घटाएंगे तो तीन बचेगा।
तो यहाँ पर तीन लिखेंगे और बट्टा में जो यहाँ पर चार है उसको यहाँ पर लिख लेंगे। तो देखिए इस तरह से भिन्न का घटाव बन गया। चलिए अब भिन्न का गुना और भिन्न का भाग बनाने के लिए सीखते हैं। तो देखिए भिन्न का गुना बनाने के लिए तिरछा तिरछे या ऊपर नीचे काटते हैं, लेकिन सामने सामने नहीं काटते हैं। ये भिन्न का गुना बनाने का नियम है कि या तो ऊपर नीचे काटिए या तो तिरछा तिरछी काटिए, लेकिन सामने सामने नहीं काटना है। तो देखिए यहाँ पर आठ से छः तो कटेगा नहीं, यानी कि ऊपर नीचे नहीं कटेगा। तो अब यहाँ पर तिरछा तिरछी काटेंगे। तो देखिए यहाँ पर आठ से चालीस कट जाएगा पाँच बार में, तो यहाँ पर पाँच लिखेंगे। और देखिए यहाँ पर छः से छत्तीस कट जाएगा छः बार में, तो यहाँ पर छः लिखेंगे। देखिए बट्टा के ऊपर पाँच है और नीचे छः है, तो पाँच से छः नहीं कटेगा और छः से पाँच नहीं कटेगा। तब इसको यहाँ पर पाँच और बट्टा छः लिख देंगे, जो यहाँ पर आंसर होगा। चलिए तो इस तरह से भिन्न का गुना बन गया। चलिए अब भिन्न का भाग बनाने के लिए सीखते हैं। तो देखिए भिन्न का भाग बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे सात बट्टा बारह और यहाँ जो भाग का चिन्ह है इसको गुना के चिन्ह में बदल देंगे। तो यहाँ पर गुना का चिन्ह लिखेंगे। अब यहाँ पर गुना का चिन्ह लिखने के बाद यहाँ पर जो ऊपर है वो नीचे आ जाएगा और नीचे वाला ऊपर चला जाएगा। तो देखिए यहाँ पर छः है जो नीचे है, तो यहाँ पर ऊपर लिख देंगे और यहाँ पर इक्कीस ऊपर है तो यहाँ पर इक्कीस को नीचे लिख देंगे। अब इस तरह से लिखने के बाद अब यहाँ पर तिरछा तिरछे या ऊपर नीचे काटेंगे। तो देखिए यहाँ पर ऊपर नीचे तो कटेगा नहीं, तो यहाँ पर तिरछा तिरछी काटते हैं। तो देखिए यहाँ पर सात से इक्कीस कट जाएगा तीन बार में, तो यहाँ पर तीन लिखेंगे। और यहाँ पर छः से बारह कट जाएगा दो बार में, तो यहाँ पर दो लिखेंगे। अब इसके बाद बट्टा के नीचे जो बचा हुआ है उस सभी को गुना करेंगे और बट्टा के ऊपर जो बचा हुआ है उस सभी को गुना करेंगे। तो देखिए बट्टा के ऊपर कुछ नहीं है, तो जब कुछ नहीं रहता है तो ऊपर एक लिखते हैं। अब इसके बाद नीचे देखेंगे कि क्या बचा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर दो बचा हुआ है और यहाँ पर तीन बचा हुआ है, तो तीन और दो का गुना कर देंगे। तो तीन और दो का गुना करेंगे तो छः हो जाएगा, तो यहाँ पर छः लिख देंगे। तो यहाँ पर ये आंसर हो गया। तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इसी तरह के प्रश्नों का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।